नमस्कार सभी को, स्वागत है आपका इस नेहा एडुकेटर चैनल में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे राजस्थान पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड की तरफ से आई वैकेंसी जेएसओ और जेई की, जूनियर साइंटिस्ट साइंटिफिक ऑफिसर की और जूनियर एनवायरमेंटल इंजीनियर की। तो उसमें सिलेबस और एग्जामिनेशन स्कीम क्या है, उससे पहले हम कुछ डाउट जो है डिस्कस कर लेते हैं जो कि पिछले वीडियो में यहाँ पर आए हैं, जो कि आपकी एसेंशियल Qualifications को लेकर के हैं। तो ये आपका एडवर्टीज़मेंट जारी किया गया था और इसके ऑनलाइन फॉर्म जो है तेईस जनवरी तक भरे जाएंगे। अगर आपको नहीं पता है तो डिटेल्ड में हमने ये नोटिफिकेशन डिस्कस किया है, लिंक आपको आई बटन पर मिल जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पर जो जेएसओ की बात करें तो उसमें जो आपकी Qualifications हैं वो आप देख सकते हैं कि मास्टर डिग्री यहाँ पर बताई गई है और ब्रांच यहाँ पर देख सकते हैं केमिस्ट्री यहाँ पर, या सॉइल साइंस या फिर एनवायरमेंटल साइंस और माइक्रोबायोलॉजी, तो ये आपके पास ऑप्शंस हैं। तो इसमें से आप जो भी जिस आ, जो भी डिग्री आपके पास है, इनमें से जो ऑप्शंस दिए गए हैं तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा हम बात करें कि जेईई के लिए जो है इसमें आपके पास दो ऑप्शन हैं। अगर आप इनमें या तो मास्टर डिग्री अगर आपके पास है या फिर आपके पास फर्स्ट क्लास बैचलर्स डिग्री अगर आपके पास है तो ये बिल्कुल आप प्रेफर कर सकते हैं यहाँ पर, क्योंकि दो ऑप्शन आपको दिए गए हैं, एक तो मास्टर डिग्री का, एक आपको दिया गया है आपकी बैचलर डिग्री का। तो इसमें यही है कि आपकी फ़र्स्ट क्लास जो है बैचलर डिग्री होनी चाहिए, तभी आप इसमें जो है एलिजिबल हो पाएंगे। और इसमें जो ब्रांच कौन-कौन सी है वो आपको यहाँ पर मेंशन की गई है, तो ये आप ज़रूर ध्यान रखें। एक तो बायोटेक्नोलॉजी है, एक आपकी केमिकल है, एक आपकी सिविल है और माइनिंग है, एनवायरमेंटल है, टेक्सटाइल है। तो ये आप ध्यान रखें। इनमें से अगर आपकी कोई ब्रांच है जिसमें से आपने चाहे बैचलर कर रखा हो, चाहे आपने इसमें मास्टर डिग्री ले रखी हो, तो आप इसके लिए बिल्कुल एलिजिबल हैं और आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो ये आपका क्लियर हो गया। अब हम बात करें कि इसमें जो आपका सिलेबस दिया गया है उसको लेकर के तो आप किस तरह से प्रिपेयर कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप जो ये आपको नोटिफिकेशन है उसी में ही आपकी जो एग्जामिनेशन स्कीम है, सिलेबस है वो गिवन है, तो आप डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो सबसे पहला आपका पोस्ट स्पेसिफिक ही और जो आपके बोर्ड के अकॉर्डिंग ये आपकी वैकेंसी आई है तो ई वी एस को लेकर के ज़्यादा है, एनवायरमेंटल जनरल नॉलेज को लेकर के सारे टॉपिक्स लगभग हैं, जैसे water waste, water industrial waste, air and noise pollution, यहाँ पर म्यूनिसिपल को लेकर के। तो पार्ट ए आपका पूरा पोस्ट स्पेसिफिक है जो कि आपका दोनों में सिमिलर ही है, चाहे आपका जेई में देख सकते हैं चाहे आपका जेएसओ में आप। तो अब हम इसमें बात करें कि जो आपका जनरल नॉलेज का पार्ट है, जो आपका तीस ही क्वेश्चंस आएंगे, तो इसमें आप इजीली इनके लिए अच्छे से प्रिपेयर कर सकते हैं। आ, जो कि काफ़ी सारे आपके पास इसमें कहें कि आरपीएससी के पेपर्स भी हैं जहाँ पर आपको आ, क्योंकि इसमें जो आपके art, culture, traditions, literature, heritage, geography जो आपके आने वाली है वो राजस्थान से रिलेटेड ही है। तो बिल्कुल आप जितने भी पेपर्स हैं आरपीएससी के वो बिल्कुल कवर कीजिए। मैथ्स और रीजनिंग में तो जो बाकी जितने भी आपके प्रैक्टिस सेट रहते हैं वो आप कवर करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि जनरल मैथ्स ही आपको पूछी जाएगी। इसमें करंट अफेयर्स आप प्रेफर कर सकते हैं जो चल रहे हैं, चाहे आप क्रोनोलॉजी पढ़ सकते हैं इसके लिए। बाकी जो पार्ट इसका तीस नंबर का ये है, इसमें सब कुछ कवर होना है। और इसके अलावा हम बात करें ईवीएस को लेकर के, कुछ एक बुक्स मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिए हैं, तो उनको भी आप जाके चेकआउट कर सकते हैं, जिसमें कि आपको इसका जो है बेसिक नॉलेज लेने में काफ़ी हेल्प करने वाली है। और जितना हो सके आप इसकी जो बुक्स हैं इंग्लिश में ही प्रेफर करें तो ज़्यादा आपको डेटा अच्छा मिलेगा। और आप पर्टिकुलर टॉपिक पर भी आपको नेट पर काफ़ी सारे जो ये टॉपिक को लेकर के काफ़ी सारी जानकारी मिल जाएगी। हर एक टॉपिक के बारे में डिटेल्ड में जानकारी दी गई है, तो आपको कहीं कोई अलग से अगर बुक लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। बाकी काफ़ी सारी यूनिवर्सिटी द्वारा जो ई वी एस को लेकर के जो उनके कोर्सेज हैं उनकी बुक्स अवेलेबल हैं, तो आप उनको भी जो है ले सकते हैं इसके लिए, क्योंकि आपको तो प्रिपेयर करना है एक टॉपिक के अकॉर्डिंग, तो उसमें जो टॉपिक दिए गए हैं आप पर्टिकुलर टॉपिक उसमें देख सकते हैं। अब यहाँ पर हम बात करें कि जो प्रैक्टिस है आप डेली बेसिस पर कर सकते हैं। काफ़ी सारे पीडीएफ आपको मिल जाएंगे आरपीएससी के सॉल्व जो जीके रिलेटेड है, चाहे आपका हिस्ट्री रिलेटेड है, तो आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा अनअकैडमी लर्निंग ऐप है, वहाँ पर भी आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कर सकते हैं डेली बेसिस पर जो लाइव क्लासेस आती हैं। तो जो राजस्थान से रिलेटेड जितने भी एग्ज़ाम्स हैं या फिर जितने भी आपके जो कोर्सेज चलते हैं, चाहे REET हो, पटवार हो, RAS हो, या फिर जो भी अभी अपकमिंग है या फिर चल रही है, उनका आपको आरपीएससी सेक्शन में ही मिलेगा। तो यहाँ पर आप जैसे ही फ्री लाइव क्लासेस पर क्लिक करेंगे तो आपके पास क्लासेस आ जाएंगी, चाहे जियोग्राफी की हो, चाहे जीके की हो, चाहे आपके इंग्लिश की, हिंदी की, मैथ्स की, जो भी आपकी जो इन एग्जाम्स में आने वाली है। तो यहाँ पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके पास जो आएगा वीडियो, चाहे आप मॉक टेस्ट दे सकते हैं, तो आपको उसको अनलॉक कर लेना है ये कोड यूज़ करके। उसके बाद जैसे आप कोड यूज़ करेंगे आपका ये फ्री प्लान जो है अनलॉक हो जाएगा। इसके अलावा काफ़ी सारे आपके पास डेली बेसिस पर लाइव जो वीडियोस रहती हैं उनको आप देख सकते हैं, क्योंकि राजस्थान के टॉप एडुकेटर्स द्वारा यहाँ पर डेली लाइव क्लासेस ली जाती हैं, साथ में कोर्सेज चलते रहते हैं, तो उनको भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। बाकी फ्री प्लेटफॉर्म तो काफ़ी प्रमोट जो है करता ही है अनअकैडमी जितना हो सके, तो इससे आप ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं, जिसके लिए आपको प्ले स्टोर से अनअकैडमी लर्निंग ऐप डाउनलोड कर लेना है। तो यहाँ पर जो एक दो बुक्स के लिंक है उनको आप देख सकते हैं। बाकी फ्री में जितनी भी आप इन पर्टिकुलर टॉपिक को भी सर्च करेंगे गूगल पर तो आपको पीडीएफ मिल जाएगी यूनिवर्सिटी द्वारा जो पीडीएफ दिए जाते हैं उनको आप डाउनलोड कर सकते हैं, चाहे प्रिंट आउट ले सकते हैं। हर एक पर्टिकुलर टॉपिक को लेकर के बिल्कुल अच्छा जो कंटेंट है वो अवेलेबल है, तो आप बिल्कुल उसको देख सकते हैं फ्री में, जो कि आपको काफ़ी ज़्यादा इसमें हेल्प करने वाला है।
आ, साथ ही साथ जो ई वी एस को लेकर के काफ़ी सारे जो वीडियो ट्यूटोरियल जो आते हैं उनको आप देख सकते हैं। जो कि ई वी एस को लेकर के आप अगर आप नेट जे आर एफ के लेके काफ़ी ज़्यादा बुक्स आती है तो उनको आप ना देख करके सबसे पहले आपको जो आपका सिलेबस है उसको देख करके ज़रूर आपको ध्यान रखना है, तभी आपकी जो है इसमें तैयारी है वो बेहतरीन हो पाएगी, क्योंकि सिलेबस ज़्यादा ज़रूरी होता है। उसके बाद ही आप देखें। तो आज के इस वीडियो में हमने कुछ एक जो इस वैकेंसी की बातें रह गई थी वो हमने इसमें डिस्कस की है। फिर भी कोई क्वेरी हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, और जो इम्पोर्टेंट लिंक्स है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं, जहाँ से आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। और इस वैकेंसी का डिटेल्ड वीडियो मैंने आई बटन पर दे दिया है। साथ में अभी जब कमिंग वैकेंसीज है अभी जो चल रही है जिनके लिए अप्लाई कर सकते हैं उन सभी के लिंक भी दिए गए हैं। टेलीग्राम से अगर आप नहीं जुड़े हुए हैं तो जुड़ सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching.